Hey guys what's up welcome back to another video थोड़े दिन पहले मैंने एक चैलेंज वीडियो बनाई थी, जिसके अंदर मुझे एक दिन में grandmaster push करना था, वो भी solo rank push करके। तो उस दिन मैंने एक दिन में 726 रैंक प्लस करी थी, वो भी सोलो खेल के। और अगर आप उस दिन के सारे मैचेस को देखोगे तो आपको पता चलेगा कि मेरा किसी भी मैच में एक भी रैंक माइनस नहीं हुई थी। तभी आपको मैं वही कैरेक्टर कॉम्बिनेशन बताने वाला हूँ, जिसको मैंने ये वीडियो बनाते वक्त यूज करा था। और इन्हीं कैरेक्टर कॉम्बिनेशन की वजह से मैं सारे मैचेस में अच्छा खासा प्लस कर पाया और मेरा एक भी ऐसा मैच नहीं गया जिसमें मेरी रैंक माइनस हुई हो। तो अगर आप भी solo rank push करते हो तो जो कैरेक्टर कॉम्बिनेशन अभी आपको मैं बताने वाला हूँ, वो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेगी rank push करने में। तो बात कर लेते हैं कैरेक्टर कॉम्बिनेशन नंबर वन की। इस कैरेक्टर कॉम्बिनेशन में है ओरियन मिगिल केली जोटा। जोटा कैरेक्टर आपको उस वक्त बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा जब शॉर्ट रेंज में काफ़ी सारे एनिमीज होंगे एंड लगातार सारे एनिमीज बारी बारी करके आपके ऊपर रश कर रहे होंगे। तो ये तो ऑब्वियस ही बात है, जब भी आप किसी एनिमी से फाइट लोगे, आप भी थोड़ा बहुत डैमेज होंगे। और उसी वक्त अगर कोई और एनिमी भी आ जाता है तो उससे भी फाइट लेते वक्त आप और भी ज़्यादा डैमेज होंगे। तो ऐसी सिचुएशन में जोटा कैरेक्टर आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। जब आप एक एनिमी को फिनिश कर दोगे, आपको काफ़ी सारी एचपी मिल जाएगी, जिससे दूसरा एनिमी अगर आपके ऊपर रश करेगा तो उससे भी आप अच्छे से फाइट ले पाओगे और उस एनिमी को भी इजीली फिनिश कर पाओगे। तो इस तरह जितना मर्ज़ी एनिमी आपके ऊपर रश कर दे, आप सभी एनिमीज को इजीली मार पाओगे। Solo rank push करते वक्त ऐसी सिचुएशन तब आती है जब आप लैंड करते हो और लास्ट सर्कल में। Solo rank push करते वक्त आपको काफ़ी सारे एनिमीज दिखेंगे जो सोनिया का यूज़ कर रहे होंगे। तो उस वक्त जब आप एनिमी से फाइट लेते हो और एनिमी का सोनिया एक्टिवेट हो जाता है, तब आपको जल्दी से ओरियन बन जाना है, इससे सामने वाला एनिमी बड़े आराम से फिनिश हो जाएगा और सामने वाला एनिमी आपको नहीं मार पाएगा। लेकिन जब मैं ये चैलेंज वाली वीडियो बना रहा था तो मैंने बहुत बार ये चीज़ एक्सपीरियंस करी कि मेरा ओरियन कैरेक्टर चार्ज नहीं होता एंड सामने वाले एनिमी से फाइट लेते वक्त सामने वाले एनिमी का सोनिया एक्टिवेट हो जाता है। तो ऐसी सिचुएशन में जैसे एनिमी का सोनिया एक्टिवेट होता है, आपको उस जगह से दूर भाग जाना है एंड फिर एनिमी जब फिनिश हो जाए तो आप वापस आके उस एनिमी को लूट सकते हो। जब आप solo rank push करोगे तो लास्ट सर्कल में कई बार जब एक एनिमी बचता है तो वो अपने आप को पैक करके हील बैटल करने लग जाता है। तो इसीलिए आपको लास्ट सर्कल में हमेशा अपना ओरियन कैरेक्टर चार्ज रखना है एंड जैसे एनिमी अपने आप को पैक करके हील बैटल करना स्टार्ट कर देता है एंड जोन आ जाता है तो उसी वक्त आपको ओरियन बन जाना है। इससे जोन का डैमेज आपको बिल्कुल भी नहीं पड़ेगा, आप इजीली हील बैटल को जीत जाओगे एंड बुया कर लोगे। तो जब आप किसी भी एनिमी को बहुत ज़्यादा डैमेज दे देते हो और वो एनिमी घर के ऊपर भागता हुआ चला जाता है तो उस पर रश करने की जगह नीचे रह के ओरियन ऑन कर लेना, ऊपर वाला एनिमी बड़े आराम से खत्म हो जाएगा। तो अगर कोई भी एनिमी घर के ऊपर कैंप कर रहा हो और आपको उस एनिमी को रश करके मारना है तो आपको बस रश करते वक्त ओरियन बन जाना है और ओरियन हटते ही एनिमी को डैमेज देके खत्म कर देना है। और ओरियन कैरेक्टर का सबसे कॉमन यूज़ होता है, जब भी कोई एनिमी आपके सामने आए, आपको पहले एनिमी को डैमेज देना है और जैसे एनिमी आपके ऊपर फायर करने लगे, आपको ओरियन बन जाना है। और फिर जैसे ही आपका ओरियन हटता है, आपको सामने वाले एनिमी को डैमेज देके खत्म कर देना है। और जब आप ओरियन बनते हो तो काफ़ी सारे एनिमीज भागने भी लगते हैं, तब तो और भी ज़्यादा आसान हो जाता है एनिमीज को मारना। तो अभी जितनी भी ट्रिक्स आपको मैंने ओरियन के साथ बताई है, मोस्ट ऑफ़ द टाइम आप ये चीज़ एक्सपीरियंस करोगे जब आप solo rank push करोगे और ये कैरेक्टर कॉम्बिनेशन यूज़ करोगे। तो अब बात कर लेते हैं सेकंड कैरेक्टर कॉम्बिनेशन की। इस कैरेक्टर कॉम्बिनेशन में है तात्सुया, केली, जोटा, मोको। तो solo rank push करते वक्त कई बार आप देखोगे कि दो एनिमी आपस में लड़ रहे होंगे। तो आप तात्सुया कैरेक्टर का यूज़ करके दोनों एनिमी की फाइट में घुस सकते हो एंड बड़े आराम से दोनों एनिमीज को डैमेज देके खत्म कर सकते हो। और क्योंकि वो दोनों एनिमीज आपस में पहले लड़ रहे थे तो इसलिए दोनों एनिमीज की एचपी काफ़ी ज़्यादा कम होगी। तो अगर आप उधर रश करके एनिमीज को और डैमेज दोगे तो आप इजीली सारे एनिमीज को मार पाओगे। और आप तात्सुया का यूज़ करके आप शॉर्ट रेंज वाले एनिमी पे एकदम से रश कर सकते हो। इससे सामने वाला एनिमी कंफ्यूज हो जाएगा और आप बड़े आराम से एनिमी को खत्म कर सकते हो। और बाकी आप क्लिप को देखकर काफ़ी अच्छे से समझ सकते हो कि एनिमी कैसे कंफ्यूज हो जाता है। तो आप एकदम से रश करके एनिमी को बड़े आराम से मार सकते हो। मोको कैरेक्टर आपको solo rank push करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। आप इस क्लिप के साथ मोको कैरेक्टर की स्किल समझो। तो इस क्लिप में सामने एक एनिमी होता है तो सबसे पहले मैं ग्रेनेड कुक करके घर के अंदर फेंक देता हूँ, जिससे एनिमी डैमेज हो जाता है एंड एनिमी के ऊपर मोको का साइन बन के आ जाता है। उसके बाद मैं एक और ग्रेनेड कुक करके फेंकता हूँ बट सामने वाला एनिमी इधर उधर भागने लगता है, इसलिए एनिमी डैमेज नहीं होता। लेकिन जब मैं तीसरी बार ग्रेनेड को कुक करता हूँ तो इस बार मैं मोको का साइन को ध्यान में रखता हूँ एंड एनिमी जहाँ जा रहा होता है मैं वहीं पे ग्रेनेड कुक करके फेंक देता हूँ एंड फिर एनिमी ग्रेनेड के डैमेज से ही नॉक हो जाता है। मोको कैरेक्टर की हेल्प से आपको एनिमी की एग्जैक्ट लोकेशन पता चलती रहेगी। अगर एनिमी भागता रहेगा तो भी। तो किसी भी एनिमी को मारना बहुत ही ज़्यादा ईजी हो जाता है अगर आपको एनिमी की एग्जैक्ट लोकेशन पता हो। तो आपने इस क्लिप में देखा कि मैं अल्वारो कैरेक्टर की स्किल नहीं यूज़ कर रहा हूँ बट फिर भी एनिमी को ग्रेनेड से मार पा रहा हूँ। इसलिए मैं आपको कहता हूँ कि अगर आप अल्वारो कैरेक्टर की स्किल नहीं यूज़ कर रहे तब भी ग्रेनेड किया करो, आप इजीली सामने वाले एनिमी को डैमेज दे पाओगे और खत्म कर पाओगे। और आपको एक छोटी सी टिप देता हूँ मैं तो जब भी आपका वन we one fight हो या फिर कोई भी एनिमी कैंप कर रहा हो तो उस वक्त अगर आप ग्रेनेड कुक करके एनिमी पे फेंक देते हो तो सामने वाले एनिमी को मारना बहुत ज़्यादा आसान हो जाता है। इसलिए जितने ग्रेनेड मिलते रहे सब बैग में भर लिया करो। और अगर आपने किसी एनिमी को डैमेज दिया एंड वो एनिमी कवर में भाग रहा हो, तब आप तात्सुया का यूज़ करके उस एनिमी पे इजीली रश कर सकते हो एंड उस एनिमी को बड़े आराम से मार सकते हो। तो लास्ट सर्कल में अगर आपका वन we one fight होता है और आप अगर एनिमी को थोड़ा डैमेज कर देते हो तो आप तात्सुया कैरेक्टर का यूज़ बार बार करके सामने वाले एनिमी पे बहुत बार रश कर सकते हो, फिर आप बड़े आराम से सामने वाले एनिमी को खत्म करके बूया ले पाओगे। तो बात कर लेते हैं थर्ड कैरेक्टर कॉम्बिनेशन की। तो अभी जो लास्ट दो कैरेक्टर कॉम्बिनेशन आपको मैंने बताया, ये दो कैरेक्टर कॉम्बिनेशन मैंने अपनी चैलेंज वाली वीडियो में यूज़ करा था और solo rank push करके एक दिन में 700 से भी ज़्यादा रैंक प्लस करी थी। तो जो थर्ड कैरेक्टर कॉम्बिनेशन अभी आपको मैं बताने वाला हूँ, उसे भी यूज़ करके आप बड़े आराम से solo rank push कर पाओगे। इस कैरेक्टर कॉम्बिनेशन में है होमर, केली, लुकेटा, मैक्सिम। तो जब भी आपके शॉर्ट रेंज में बहुत सारे एनिमीज होंगे तो ऑब्वियसली आपको बहुत सारे एनिमी से शॉर्ट रेंज के अंदर फाइट भी लेनी पड़ेगी और वो एनिमी आपको बार बार डैमेज भी करेंगे। तो उस वक्त आप अपनी हेल्थ को जल्दी से फुल कर पाओ, इसीलिए मैक्सिम कैरेक्टर आपको यूज़ करना है। मैक्सिम कैरेक्टर का यूज़ करके आप जल्दी जल्दी मेडकिट लगा के अपनी हेल्थ को फुल कर पाओगे एंड जल्दी से दोबारा एनिमी से फाइट ले पाओगे। नहीं तो बहुत बार क्या होता है, जब हम एक एनिमी से फाइट लेते हैं तो डैमेज होने के बाद हम अपनी हेल्थ को फुल करने में लग जाते हैं। तीन मेडकिट लगाने में इतना ज़्यादा टाइम निकल जाता है कि शॉर्ट रेंज में जितने एनिमीज होते हैं वो आपस में ही सब मर मुर जाते हैं। तो उसकी वजह से जो ज़्यादा किल्स आप कर सकते थे वो आप नहीं कर पाओगे एंड फिर आपका जो रैंक प्लस होगा वो बहुत ही कम होगा। एंड लोकेटा कैरेक्टर की वजह से आपकी जो एचपी होगी वो टू हो जाएगी। तो फिर जब आप एनिमी से फाइट लोगे तो आपके पास बहुत ज़्यादा एडवांटेज होगा एंड आप बड़े आराम से सामने वाले एनिमी को मार पाओगे। आप खुद सोचो ना, जो सामने एनिमी है उसकी 200 एचपी है और आपके पास 250 एचपी है। तो एनिमी अगर आपको 40-50 का डैमेज भी देगा तब भी आपको कुछ फ़र्क नहीं पड़ेगा एंड आप इजिली सामने वाले एनिमी को खत्म कर दोगे। एंड होमर का यूज़ करके आप सामने वाले एनिमी को ड्रोन में फंसा सकते हो। इससे कुछ सेकंड के लिए सामने वाला एनिमी अटक जाएगा एंड आप बड़े आराम से उस एनिमी को मार पाओगे। और कोई एनिमी जब घर के ऊपर कैंप कर रहा हो तब आपको पहले होमर को ऑन कर लेना है। जब होमर का ड्रोन एनिमी को हिट हो जाएगा तो उसके बाद आपको एनिमी पे रश करना है। आप इजीली सामने वाले एनिमी को खत्म कर पाओगे। तो बात कर लेते हैं फोर्थ कैरेक्टर कॉम्बिनेशन की। तभी आपको जो मैं कैरेक्टर कॉम्बिनेशन बताने वाला हूँ वो सुनने के बाद आप कहोगे मोनू तेरा दिमाग खराब हो गया है क्या? 2021 का कैरेक्टर कॉम्बिनेशन 2023 में बता रहा है। तो सबसे पहले आप कैरेक्टर कॉम्बिनेशन सुन लो। तो कैरेक्टर कॉम्बिनेशन है स्काइलर, लियोन, केली, सोनिया। तो अभी के टाइम solo rank push करते वक्त आपको एक भी ऐसा एनिमी नहीं दिखेगा जो स्काइलर का यूज़ कर रहा होगा। ऑलमोस्ट सभी प्लेयर्स स्काइलर कैरेक्टर को भूल गए हैं। तो इसी चीज़ का फ़ायदा आपको उठाना है एंड आपको स्काइलर कैरेक्टर यूज़ करना है एंड सामने वाले एनिमी को शॉक करना है। लेकिन उससे पहले आप कुछ समझ लो। दो में हम स्काइलर कैरेक्टर को यूज़ क्यों करते थे? क्योंकि स्काइलर कैरेक्टर का यूज़ करके हम सामने वाले एनिमी की ग्लूवॉल को इजीली डिस्ट्रॉय कर पाते थे। और जब हम ग्लूवॉल लगाते थे तो हमें स्काइलर से फोर्टी थर्टी एचपी मिलती थी। तो सबसे पहले इस चीज़ को ठीक करते हैं। तो अभी भी हम सामने वाले एनिमी की ग्लूवॉल इजीली तोड़ सकते हैं। ऐसा कर दिया, एक बार स्काइलर यूज़ करने के बाद जिस जगह पे स्काइलर यूज़ हो रखा है वहाँ पे हम और भी ग्लूवॉल लगाएँगे तब भी वॉल टूटती रहेगी। तो अगर आप बात करें एचपी की तो उसके लिए लियोन कैरेक्टर है ना, जब सामने वाला एनिमी आपको डैमेज देगा आपको दो सेकंड के लिए बस फाइट को रोकनी है। जैसी लियोन कैरेक्टर की स्किल एक्टिवेट हो जाती है आपको सिक्सटी एचपी मिलना धीरे धीरे स्टार्ट हो जाएगी एंड आपका एचपी वाला काम भी हो जाएगा। तो अगर आप solo rank push करते हुए स्काइलर का यूज़ करोगे और आपके सामने वन वी वन की फाइट होती है आराम से सामने वाले एनिमी को मार पाओगे। तो जब भी आप किसी भी एनिमी को डैमेज दोगे वो ऑब्वियसली ग्लूवॉल लगाएगा, तो आपको थोड़ा सा रुकना है एंड स्काइलर की एबिलिटी फेंक देनी है एंड फायर करने के लिए आपको रेडी रहना है। जैसे एनिमी की ग्लूवॉल डिस्ट्रॉय होती है आपको एनिमी को हेडशॉट मार के या फिर बॉडी मार के खत्म कर देना है। और अगर एनिमी खत्म नहीं होता है तो और भी ज़्यादा डैमेज हो जाएगा, फिर आप बड़े आराम से रश करके उस एनिमी को खत्म कर सकते हो। Solo rank push करते वक्त आपको कुछ ऐसे एनिमी भी मिलेंगे जिन्हें आप नॉक करोगे तो वो अपने आप को ग्लूवॉल में पैक करके हॉर्सलाइन और dimitri से रिवाइव करने लगेंगे और उस वक्त आप उनकी ग्लूवॉल जल्दी से तोड़ भी नहीं पाओगे क्योंकि वो नायरी कैरेक्टर का यूज़ करते हैं। तो ऐसी सिचुएशन में आप स्काइलर का यूज़ करके बहुत आसानी से सामने वाले एनिमी को मार पाओगे। और गलती से कोई एनिमी अगर आपको नॉक कर देता है तो आपका सोनिया एक्टिवेट हो जाएगा। तीस सेकंड के अंदर आप सामने वाले एनिमी को खत्म करके अपने आप को वापस से ज़िंदा कर सकते हो। तो अगर आप सीरियस rank push करने वाले हो तो ये कैरेक्टर कॉम्बिनेशन मत यूज़ करना, बाकी आपकी मर्ज़ी। तो अब बात कर लेते हैं फिफ्थ कैरेक्टर कॉम्बिनेशन की। Orion, Miguel, Rafael, Kelly. Solo rank push करते वक्त आपको काफ़ी सारे एनिमीज लॉन्ग रेंज में मिलेंगे। तो जब आप लॉन्ग रेंज वाले एनिमीज को मार रहे होंगे तो हो सकता है कि आपके आसपास कोई एनिमी छुप के बैठा जो आपको इजीली हेडशॉट मार के खत्म कर सकता है। तो इसीलिए आपको रफेल कैरेक्टर का यूज़ करना है। इससे जब आप लॉन्ग रेंज वाले एनिमी को वुड पिकर एसीटी जैसी गन से मारोगे तो आपके जो आसपास एनिमी होंगे उन्हें बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा, क्योंकि जब आप रफेल कैरेक्टर का यूज़ करते हो तब आपकी गन में ऑटोमेटिक साइलेंसर लग जाता है, जिससे कि आसपास वाले एनिमीज को बिल्कुल भी नहीं पता चलेगा आपकी एग्जैक्ट लोकेशन। और बाकी मैंने फर्स्ट कैरेक्टर कॉम्बिनेशन में ऑरेंज कैरेक्टर की काफी सारी ट्रिक्स बताई थी, तो वो सारे ट्रिक्स आप इस कैरेक्टर कॉम्बिनेशन के साथ भी कर सकते हो। और बाकी ये सारे कैरेक्टर कॉम्बिनेशन का यूज करके आप डेफिनेटली solo rank push कर सकते हो। और बाकी अगर आप ये देखना चाहते हो कि कोई प्लेयर सुबह से लेकर रात तक जब solo rank push करता है तो पूरे दिन में वो क्या क्या करता है, कब कब गेम खेलता है, वो सब आपको पता चल जाएगा जब आप ये चैलेंज वाली वीडियो को देखोगे। तो अगर आप भी solo rank push करने का प्लान बना रहे हो या फिर solo rank push कर रहे हो, तब तो आप डेफिनेटली इस वीडियो को देखना। इस वीडियो को देखने के लिए आप लेफ्ट में क्लिक कर सकते हो, आप सीधा वीडियो के अंदर चले जाओ। बाकी आज के लिए इतना ही। चैनल पर नहीं आया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन कॉल पर सेट कर देना, इस वीडियो को लाइक कर देना, इस वीडियो को सभी अपने दोस्तों को शेयर कर देना। मैं मिलता हूँ किसी और अगली वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।